नमस्कार। बच्चा कैसा हो कि भीड़ से नजर आए, हट के दिखे, ऐसा कैसे हो? हर माँ बाप चाहते हैं कि मेरा बच्चा भीड़ से अलग दिखे, मेरा बच्चा स्मार्ट हो, मेरा बच्चा क्लास में टॉप आए, जब मेरा बच्चा खड़ा हो ना तो सबसे अलग दिखे। हर माँ बाप की ये तमन्ना होती है। तो आखिर उनको ऐसी कौन सी बातें सिखाएं, ऐसा क्या उनको टीच कराया जाए कि वो दूसरे बच्चों से आगे निकले। जब बात करे तो दूसरों बच्चों से अलग बात करे, जब बिहेवियर करे तो दूसरे बच्चों से अलग बिहेवियर करे, जब मैनर्स की बात आए तो दूसरों बच्चों से अलग मैनर्स रखें। तो ऐसा क्या करें? अगर आप भी चाहते हो कि आपका बच्चा भीड़ से अलग दिखे, आपका बच्चा कुछ अलग एटिकेट्स रखे, तो ये छह बातें अपने बच्चे को जरूर सिखाना। नंबर वन, एडिशनल लैंग्वेज जरूर सिखाना। आज के टाइम में हिंदी और इंग्लिश तो कॉमन हो गई, सभी सिखाते हैं, लेकिन उसके साथ में कुछ ऐसी एडिशनल लैंग्वेज जो दूसरे बच्चों को, अधिकतर जो 90% बच्चे होते हैं ना, अधिकतर क्या सीखते हैं, हिंदी या इंग्लिश सीखते हैं। लेकिन जर्मन लैंग्वेज, संस्कृत, कुछ ऐसी ऐसी भाषा, फ्रेंच हर कोई नहीं सीखता है। तो अपने बच्चों को ऐसी भाषा भी सिखाएं, एक एक्स्ट्रा स्किल्स उसके अंदर पैदा करने की कोशिश करें। अगर आप उसे अगर एडिशनल लैंग्वेज सिखाओगे ना तो दावा है मेरा आपसे, दूसरे बच्चे ये नहीं सीखते हैं, अधिकतर बच्चे ये नहीं सीखते। तो आपका बच्चा अगर एडिशनल लैंग्वेज बोलेगा ना तो भीड़ से हट के दिखेगा। बच्चे की सुबह जल्दी उठने की आदत डालें। अधिकतर बच्चे स्कूल के चक्कर में जल्दी उठते हैं और अधिकतर बच्चे आलस करते हैं सब। अधिकतर बच्चों को आप अपने बच्चों को ऐसा करें कि तकरीबन कम से कम साढ़े पाँच या छः बजे उठा दे उसको। आप यूँ नहीं अभी स्कूल जाना और आप पंद्रह मिनट पहले उठा रहे हो, बीस मिनट पहले उठा रहे हो, नहीं, स्कूल जाने से कम से कम एक या डेढ़ घंटा पहले उसे उठा दे, वो रिलैक्स होगा और सब कुछ कार्य करेगा। अगर आप उसमें जल्दी उठने की आदत डालोगे ना, जो बचपन की आदत है ना, वो लंबे समय तक चली रहेगी। और जल्दी उठना आप भी जानते हो कि हेल्थ के लिए कितना अच्छा है। तो आपके बच्चा अगर लेट उठता है ना तो उसको जल्दी उठने की आदत डालें, उसको मेडिटेशन और योग की आदत डालें। वो जल्दी उठता है तो आप भी योग और मेडिटेशन करें, साथ में उस बच्चे को भी योग, योग और मेडिटेशन कराएं। अगर वह योग और मेडिटेशन करेगा तो उसकी हेल्थ अच्छी रहेगी, उसका दिमाग तेज रहेगा और हर बच्चों से वह आगे रहेगा। आज की इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में योग और मेडिटेशन बहुत ज़रूरी हो गए। तो अपने बच्चे को आप खुद भी योग करें, मेडिटेशन करें, अपने बच्चे को भी करवाएं। इससे क्या होगा कि आपके बच्चे में एक एक्स्ट्रा इम्यूनिटी डेवलप होगी जो दूसरे बच्चों में डेवलप नहीं होगी।
फोर्थ, मोबाइल और टीवी से दूरी रखना। आज के टाइम में बच्चे तो मोबाइल के इतने आदी हो गए कि समझ लो एक तरह का ड्रग्स हो गया, मोबाइल नहीं हुआ, एक ड्रग्स हो गया, मतलब एडिक्ट हो गए हैं मोबाइल के। अगर आप उनको अगर 10 मिनट के लिए भी मोबाइल नहीं दोगे ना तो हाय तौबा मचा देते और सबके सामने फजीती कर देते। तो हो सके जितना हो सके मोबाइल और टीवी से दूर रखें। हाँ, मोबाइल अगर नहीं दे नहीं देना है तो बच्चे के साथ में आप खेलें या बच्चों को ऐसे कुछ खिलौने ला के दे कि बच्चा उससे टाइम पास करे। कुछ ऐसी चीज़ें ला के दे बच्चे को कि बच्चा बस खेलता रहे और मोबाइल की तरफ उसका ध्यान डाइवर्ट ही ना हो। अगर आप उसे कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी करने नहीं दोगे तो आपका बच्चा डेफिनेटली मोबाइल की तरफ जाएगा और मोबाइल की तरफ जाएगा तो गलत संगत, गलत आदत में पड़ जाएगा और आपके लिए ये बहुत ही डिफ़िकल्टी का समय आ जाएगा। बच्चे के अंदर बुक्स पढ़ने की आदत डालें। जी हाँ, अगर आपका बच्चा बुक्स पढ़ेगा ना, कोई भी नोवेल हो गया, उपन्यास हो गए या कोई कहानी संग्रह हो गई, स्टोरी हो गई, तो बच्चों को पढ़ने की आदत डालें। इससे क्या होता है, इससे दिमाग तेज होता है और तरह तरह के आइडियाज़ दिमाग में आते हैं। इसलिए अपने बच्चे को मोबाइल से दूर रखकर और उसके हाथ में कुछ ऐसा नोवेल दे, कुछ ऐसी स्टोरीज़ दे जो पूरा पौराणिक कहानियाँ हो, जो अपने धर्म ग्रंथों से रिलेटेड हो, जो बिजनेस से रिलेटेड हो, जो और तरह तरह से जो मोटिवेट करने वाली बुक्स हैं, ऐसी बुक्स बच्चे को पढ़ने का दे तो आपके बच्चे का माइंड बहुत ही जल्दी ग्रो करेगा और दूसरे बच्चों से जल्दी ग्रो करेगा और आपका बच्चा हर हर तरह से दूसरों से आगे निकलेगा। बच्चे को डिबेट और ग्रुप डिस्कशन कराएं। डिबेट और ग्रुप डिस्कशन से सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि बहुत बड़ा सीखने को मिलता है और दूसरी बात कि सबके सामने बोलने का मौका मिलता है। अधिकतर बच्चे क्या होते हैं, दब्बू और डरपोक होते हैं, तो दूसरों के सामने बहुत कम बोलते हैं। इसीलिए अपने बच्चे को हमेशा कहीं ग्रुप डिस्कशन हो रहा है तो उसमें भेजिए, कहीं डिबेट हो रही है तो उसमें भेजिए। उससे क्या होगा, उससे उससे लोगों के सामने बोलने की हिचकिचाहट खुलेगी और एक वो अच्छी मतलब अच्छी लैंग्वेज के साथ में, अच्छी पकड़, अच्छी बोली के साथ में दूसरों के साथ में बोल सकेगा और दूसरों को मतलब बोलने में जीतने नहीं देगा। इसीलिए जितना हो सके ग्रुप डिस्कशन और डिबेट में बच्चे को भेजें। तो ये छः बातें अपने बच्चे को ज़रूर सिखाएं। अगर ये छः बातें आपने अपने बच्चों को सिखा दी ना तो दावा है मेरा आपसे, दूसरे बच्चों से आपका बच्चा हमेशा आगे रहेगा।